असलाम वालेकूम सस्त्रिय काल नमस्ते कैया नमें बेटा उसका कैरी मिनाटी यह मेरे भाई मेरे छोटे मेरे बेटा कल से रो रहा है और मेरे को मालूम नहीं था वो कुझा दूसरा वो था हो ठगेश ठगेश जो रमजान के बारे में बोला न क्या मालूम ही नहीं था यार, बता हुँ जानो, क्यानी क्या बोल आपको दो क्या बूल रहा हूं इस underest कुरा? असली नाम है अजे, अजे हे क्या वाती है ने अच्छा लगते है लेकिन बटा वो यार लेकिन क्यारी जानो यांट साल का है छोटे तू यार जानो घाली गलो थोड़ा कमकर बाकी अच्छा है तू मैने तेरे दो चार विडियो देखे और वो लड़के ने जो ठगेश था क्या नाम था उसका उसने सौरी बोल दिया है और छोटे लव यो मेरी जान तुने जो आमीर की बजाया ऐसा ही बजाया बाकी यार ठोड़ा गाली गलो तेरे को बच्चे लोग भी दिखते यार मेरी जान यार जानो थोड़ा इसको भी जराया है ये भी तेरा फैन है सोच ये आज साल का है ऐसे तेरे हो मेरी बहन का बेटा बहुत सारे तेरे फैन है मेरी जान बाकी मैंने देखा तुने अपने लिए कभी कुछ नहीं बोला और किसी के लिए यह अमीर की तुने बजाया सही बजाया बागी लव यू मैं जो बोला हूँ न वो देख आज तक मैंने कभी जिन्देगी में PM, CM DM किसी के लिए एक बार जो बोल दिया वो बोल दिया लेकिन ये राच से रो रहा है राच से रो रहा है के बपा, कैरी मिनाठी is not a bad person कैरी मिनाठी is not a bad guy he is everybody, he make me laugh every day he is a very hardworking boy he makes so many videos क्या बोल दा तु 새ब कैरी को कई मैशज देना हूँ जोझे ये कैरी मिनाठी को मैशज दियरहूँ मै誠ेज नहीं पर उसका हाड वाकिण के बारे में he回 الدile का जो science आप दोगों को हसाता है अरे गाली चलता नहीं है पंvir को हसाता तो है हां हसाता है वो independ है morgen इंटे हैं और और किया चीज आच्छी लगती है तो वस इतना है अतम हम नाथ Michaels अच्छी लिगती है एक कैरी बाबा गाली वाली मद्दे मेरी जान ठीक है लब यू अपना ख्याल रख अच्छा कर रहा है मुझे तेरे बारे में कभी कुछ पता नहीं था लेकिन अब पता चला है कि तू 19 साल का है और इतना बड़ा यूटूबर है और तुने इंडिया का नाम इतना रोशन किया है और बच्छे लोग तेरे को फॉलो करते लेकिन जानों 18 प्लस का वो डाल देना यार कि 18 प्लस के लोग तेरे को देखे होना क्या होगा ना गाली गलोची लोग भी सीख जाएंगे लेकिन entertainment is number one देखा मैं बहुत असा है तुने और तुने जो आमिर बाबा लिया भी अच्छा लिया और मेरा जो वो पहले वाला message था वो ठगेश के लिए था जो रमजान के बारे में गलत बोला था उसने sorry का वीडियो दाल देला है जो गलत है वो गलत है जो सही है वो सही है चोटे और उसके फैन लोग गाली गलोच मत कर बिटा मेरी बास सुन गाली गलोच मत कर खूश रहे तुम लोग भी आप उन भी खूश बागी उसके फैन लोग को भी लव यू भाई खुश रहो अच्छे से मजे लो मुझे नहीं बता था नाइंटीन यर्स ओल ले वो और उसके फैन भी सब बच्चे लोग है बच्चे लोग सब मेरे लड़क गए मेरा बेटा भी बोल रहा है के नो आई डॉन लाइक यू पापा तुम्हें को समझ में आया में नहीं या वाई को नहीं है कैरी मिनाटी कीप रॉकिंग अपना काम करते रहो अच्छे से खाली गाली मत दे छुटे यार बस इतना कर यार जानू तेरे बच्चे लोग ज़्यादा फैन है यार सब बच्चे इंडिया के तेरे फैन है यार और बाकी कोई भी आओ भाओ और कोई भी आना शाना अपने सामने कोई कुछ बोल नहीं सकता है जो सही है वो सही है जो गलत है वो गलत है और ना अपन कैरी मिनाटी से डर गए ना किसी से डर गए ना किसी से डरते है जो सही है वो सही है कैरी ने अपने वो कुछ नहीं बोल रमजान को भी उसने कुछ नहीं बोला मेरे को मिसंडेस्टेंडिंग हो गया वो मिसंडेस्टेंडिंग यह हो गया कि मुझे लगा कैरी अपना ख्यार रखो मिल जुलके रहो हसते हसाते रहो और बावा टेंशन नहीं ले लेगा सब ठीक है हाँ समझ गया भाई मैं जितने भी मेरे फैन लोग भी मेरे को मेसेज किये के भाई कैरी की गलती नहीं है मेरे को थोड़ा सा समझाने में पब्लिक ने अलग किया मेसेज किया के भाई यह यूटूब मेरे को यूटूब का पता नहीं था जानू के कौन-कौन ख्याल होग है अब एक केरी बाई से नहीं अपनी किसी बाई से नहीं फटती बे यह मेरे बच्चे के लिए मैंने और मुझे भी लगा कि मैं घलत हूँ और जहां पर आदमी घलत होता हुआ उसको बोलना चाहिए नहीं मेरे भी फैंड लोग लिए के भाई वो गलत नहीं था तो सही है ना यार यस यार यस अकानशा आकानशा मेरी दोस्त है उसने भी बोला मेरे को आकानशा तैंक यू मेरे को सब लोग ने बोला दानिस ने बोला सब ने बोला मेरे को मेरे दोस्तों लोग ने बोला कि बाई इस एंटिटेनर तुमको किसी ने गलत इंफोर्मेशन दिया है गलत चीजे बोली है बढ़ ठीक है सच्छा ही सामने आई तो सामने आके बोलने का भी अपने में हिम्मत है क्या होगा अगर दो हाती की लड़ाई हो जाएगी तो सारे कुत्ते फाइदा उठा लेंगे और कुत्ते जादा भोकने लग गए कैरी बाबा तेरे से अपने मिलेंगे इंशालला ये वादा है मैं मेरा बेटा भी सलमान भाई शारुक भाई इंका फाइन नहीं है और मानना वड़ेगा वाई तेरा फैन है मैं वही बोलू कमरा बन करके कान में लगा के क्या करता लेता है ये कमरा बन करके कान में लगा के क्या पूरा टीवी उसने अंदर लगवाया है पूरी चीजे उसने लगवाई है अंदर उसका रूम देखके वो बिलकुल मैं समझ गया फिर मैं बोला all the best for your career keep doing मैंने सोच मैंने देखा मैंने बहुत सारी चीजे तेरे बारे में पता की कि यूर यंगेस यूटूबर जिसने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये सारे रिकॉर्ड ब्रेक किये बहुत अच्छा काम कर रहा है एक नंबर मेरी जान मिलेंगे जब भी एक हग टाइट दूगा और वो पप्पी की जो बात तिया था ना वो पप्पी भी दूगा तेरे को लेकिन प्यार वाली जानू और दूसरे जो यूटूबर हैं उनसे कहेंगे के भाई ये इस तरह से तुमारे बहुत सारे फैन है खाली थोड़ा सा ये दे देख रहे बस और कुछ नहीं मेरी जान लव यू कैरी बाबा अपना क्याल लखना थैंक यू आकान साथ थैंक यू यार कैरी के लिए मेरे को कम से कम दोसो से धाई सो फोन आये मेरे जानने वालों के उसमें से मेरी फैमली के बच्चे है पांच मेरी बहन का बेटा मेरा बेटा फिर मेरे कजीन का बेटा और इसका एक दोस इन लोग वो कान में लगा के चारों लोग मोबाइल में क्या खेलते रहे तेरे अलम पपजी वो पांचों के पांचों मेरे से नाराज हो गए कि नो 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 आपने ये तो मैंने गोला रे बाप रे बाप ऐसा सीन है लव यू मेरी जान कैरी बाबा अपना ख्याल रख और थैंक यू एवरीबडी जिसने मुझे बताया है कि वो रैपर है क्या है वो यूटूबर और ये अलग है कै रही किप इंस्पारिंग पीपल इन गुड वे किप इंडिया को प्राउट करते रहे और अपना ख्याल लगते रहे और जो गलत है उसकी बजा ते रहे अप उन तेरे साथ है और हाँ यार छोटे तेरे फैन लोग को भी बोलके इतनी गाली गलोच पब्लिक के उस पे जाके वो क्याना मैं फैसू आवेज इन लोग को मत करो जानू खतम करो इसको कैरी बाबा टेक केर अफ यॉरसेल्फ अपना ख्याल रखो और इंडिया को प्राउड करते रो